सो गाइस आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि Bank of baroda में atm card अप्लाई करने के बाद atm card आने में कितना समय लगता है। देखिए, atm card अप्लाई करने से लेकर के atm card आपके घर तक पहुंचने में जो भी टाइम ड्यूरेशन लगता है, डिटेल से आप लोग को बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। वैसे अगर बात करें तो Bank of baroda के बारे में, तो Bank of baroda में देखिए दो दो आता है। पहला तो देखिए आता है ये वेलकम किट आता है। वेलकम किट में देखिए आप लोग को बता दूं कि इसमें आप लोग को डेबिट कार्ड देखिए नहीं मिलता है, जो मैं आप लोग को साफ साफ बता रहा हूँ, ठीक है। पहले देखिए वेलकम किट में आप लोग को डेबिट कार्ड नहीं मिलेगा, बस केवल कुछ वेलकम वगैरह लिखा रहेगा, बाकी आप लोग का अकाउंट डिटेल्स और साथ में कस्टमर आईडी वगैरह यही रहेगा, बाकी कुछ भी नहीं रहता है इसमें, ठीक है। और atm card के लिए आप लोग को दोबारा से अप्लाई करना पड़ता है, या तो बैंक में जाकर के या फिर बीओबी वर्ड के जरिए आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने का प्रोसेस मैंने कई सारे वीडियो में बताया है, तो आप लोग मेरे चैनल पर जाकर के सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अगर बेसिकली बात करें कि कितना समय लगता है इसका Bank of baroda का atm card या फिर डेबिट कार्ड आने में आपके होम एड्रेस तक, तो देखिए बेसिकली अगर बात करें आप लोग बीओबी वर्ड के जरिए अगर मान लो अप्लाई करते हो, तो अगर आप लोग बीओबी वर्ड के जरिए अप्लाई करते हो तो आप लोग का जो भी डेबिट कार्ड है, atm card है, वो आने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, करीबन पंद्रह से बीस दिन लगते हैं और आपको मिल जाता है। लेकिन यही अगर आप लोग होम ब्रांच में जा कर के अप्लाई करते हो तो उसमें आप लोग का atm card आने में देखिए समय लगता है। अगर अगर आप लोग होम ब्रांच में जा कर के atm card के लिए अप्लाई करते हो तो उस केस में देखिए atm card आने में अलग समय लगता है। वैसे तो अगर बात करें Bank of baroda का सर्विस के बारे में, तो चाहे वेलकम किट हो चाहे atm card हो, ठीक है, दोनों का जो डिलीवरी है काफ़ी बेहतर है, ठीक है। देखिए अगर बात करें इसका वेलकम किट के बारे में, तो वेलकम किट आप लोग को दस से बारह पंद्रह दिन में मिल जाएगा और अगर atm card भी तुरंत ही अप्लाई कर देते हो तो आप लोग को ये भी पंद्रह से बीस दिन के अंदर में मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन मेन और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप लोग का atm card फंसता कहाँ पर है, ठीक है, क्योंकि कई कई बार ऐसा होता है कि हम लोग के पास डिस्पैच का एसएमएस भी आ जाता है और कभी-कभी तो नहीं आता है, लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग का atm card जो है इशू हुआ रहता है, वो काफ़ी दिन हो जाता है, करीबन दो महीने चार महीने तक हो जाते हैं और atm card हम लोग का कहीं फंस जाता है, जिसकी वजह से हम लोग को टाइम पर नहीं मिल पाता है, ठीक। तो मैं आपको बता दूं कि आप लोग का atm card कहाँ पर फंसता है, कहाँ पर जा करके आप लोग को पता करना पड़ेगा, ठीक। तो मान लीजिए अगर आपके पास डिस्पैच का भी एसएमएस नहीं आया है, कुछ पता भी नहीं आप लोग को, तो आप लोग एक बार जा करके अपने पोस्टमैन से ज़रूर मिल लीजिएगा, ठीक है, कि कहीं इस नाम से, अ, atm card आया है या कि नहीं आया है, ठीक है, इस नाम से पोर्ट, अ, पार्सल है कि नहीं, आप लोग जा करके अपने पोस्टमैन से ज़रूर पूछिएगा, वो आप लोग को डिटेल से बता देंगे। या फिर आप लोग को दूसरी चीज़, अगर मान लीजिए पोस्टमैन के पास अगर नहीं मिलता है तो आप लोग कहाँ चेक करना होगा, अपने होम ब्रांच में, क्योंकि देखिए कई कई बार ऐसा हो जाता है कि जो atm कार्ड्स होते हैं, ठीक है, वो डायरेक्टली ना आकर के आपके ब्रांच में, ये आगे आपके पोस्ट ऑफिस में, ठीक है, वो डायरेक्टली ब्रांच में आ जाता है, ठीक है। और ब्रांच वाले देखिए जल्दी ये तो है नहीं कि भाई आपको फ़ोन करके बताएंगे कि नहीं आप लोग आकर के अपना atm card ले लीजिए, तो आप लोग ब्रांच में एक बार जा कर के ज़रूर विजिट कीजिएगा, ठीक है, जिससे कि आप लोग अपना atm card इजीली ले सकते हैं, ठीक है। और रही बात वेलकम किट वगैरह डिलीवर करने के, तो इसका बहुत फास्ट डिलीवरी होता है, करीबन पंद्रह से बीस दिन में आप लोग को दोनों चीज़ मिल जाता है। तो जो जो मैंने आप लोग को तरीका बताया, इस तरीके से अगर आप लोग पता करोगे तो आप लोग को अपना जो है atm card मिल जाएगा। और एक चीज़ और है, कि ये देखिए इंडिया पोस्ट से आया है, ठीक है। एक चीज़ और है कि जब भी आप लोग atm card अप्लाई करो तो अप्लाई करते समय अपना मोबाइल नंबर ज़रूर देना, ठीक, क्योंकि मोबाइल नंबर जब आप दोगे, ठीक है, तो उस मोबाइल नंबर देखिए यहाँ पर नीचे प्रिंट आउट लिख करके आता है, ठीक है, यानी कि जो एड्रेस लिखा हुआ है इसी में आप लोग का मोबाइल नंबर भी लिख के आता है। तो होता यह है कि जब पोस्टमैन आपको इस नंबर पर कॉल करता है तो आप लोग को बुला करके या फिर आपसे कॉन्टेक्ट करके आपको atm card दे देता है। लेकिन इनकेस अगर आपने अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर नहीं दिया है और पोस्टमैन को अगर टाइम भी नहीं मिल रहा है आपको सर्च करने का, या फिर सर्च करते करते परेशान हो गए आप नहीं मिल रहे हैं, तो एक वो ऐसे केस में वो लोग एटीएम को रिटर्न भी कर देते हैं और ऐसे केस में आप लोग को atm card नहीं मिलता है। तो I hope इस वीडियो से हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।